नवस्कार मैं अपदेश मिश्रा आप सब देखते रही हैं भोजपूरी बात हैं बात हैं देखिए किसी को सम्मान मैं गुबिंदा जी का बहुत बड़ा फैन हूँ गुबिंदा जी का एक बार बनारस हो गए थे तो उनसे बात मेरी हुई तो बोले कि बेटा मैं तुमारा इंटर्वी शुनता हूँ तो तुम बोलते हो कि मैं गुबिंदा जी का आदर्स मानता हूँ लेकि आपने कभी मुझसे मिलने की कोशिस नहीं की मैं बोला कि सर मैं आपको प्यार करता हूँ और प्यार करने के लिए मिलने की जरूरत नहीं होती है गुलाब के फूल है आप मेरे लिए मैं आपको छूना नहीं चाहता मैं नहीं चाहता कि आप मेरे छूने से बिखर जाए हो सकता है कि मेरी कमिया आपको पता चल जाए और आपी कमिया मुछे पता चल जा है हो सकता है मेरे सम्मान में आप कमी कर दें और आपके सम्मान में मैं कमी कर द rushed हूँ तो हो सकता है जिसे मैं उस दिन सापका विरोद करने लगू इसलिए मैं दूर से बड़ा खुब सुर्त आप मेरे लिए गुलाब की फूल की तरह है और गुलाब की फूल को छूने के बाद भिखर ही जाता है क्योंकि बड़ा नाजुक होता है और मेरे लिए गुबिंदा जी इस तरह नाजुक है उसी तरह में सबसे बोलने वाला हूँ कोई जरूरी नहीं अगर आप किसी को प्यार हम तो भगवान को बहुत मानते हैं तो कहां हम भगवान से मिलने के लिए जाते हैं हमारे पास तो साधन नहीं है लेकि कोई जरूरी नहीं हम किसी को मानते है तो उसे मिलने की कोई जरूरत नहीं है आप उसका सम्मान करिए आप से नहीं मिलकर भी मैं आपके दिल में हूँ, आपसे मिलूगा तो भी आपके दिल में हूँ, तो कितने लोग मिल पाते हैं, कितने लोग नहीं मिल पाते हैं, तो ठीक है, आप मैं इच्छा जताते हैं, तो आपका सम्मान है, आप मेरे भाई हैं, आप मेरे जीवन हैं, आप जिसस प्रजीसन कर रहा है। बहुत सारे चीचे होती है कि एक जब आदमी उस लेबल पे पहुंच जाता है तो उसके पास रिसमिसिबिलिटी बहुत बड़ी हो जाती है। उसको पबली के दिल के लिए काम करना परता है। उसके मुरु रचन के लिए काम करता है। परदूसर के पैसा दिया है तो उसका भी काम करना है। तो बहुत सारे चीज हो जादी तो पिलीज आप लोग उसके लिए बुरा मत मानियेगा। कि मैं किसी से नहीं मिल पाता हूँ। आप मेरे पास आज आएंगे तो मैं आपका सम्मान हमेशा करोंगा। करता है के पास एक अपका कादर हमेशा रहा एगा, मैं हमेशा रहा हमेशा मेरे पास अधा argument और किसी से जह वाग। प्रेस्क प्रेस्ट बेल इकन अजिए अबने एंगर अनधर अफ रड़ दो